बिना इन्वेस्टमेंट के मोबाइल से पैसे कमाने का एक जेन्युइन तरीका है रेफर एंड earn. लेकिन ऐसे ऐप्स फाइंड करना जो रेफर करने पर जेन्युइनली पेमेंट करते हैं, पैसे देते हैं, बहुत मुश्किल है। ऐसे में Upstox एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको रेफर करने पर शानदार कमाई करने का मौका दे रहा है। अगर आप अपना Upstox रेफरल लिंक शेयर करते हैं और उससे कोई पर्सन अकाउंट ओपन करता है तो आपको एक हजार दो सौ रुपए मिलते हैं। अगर आप एक दिन में कम से कम पांच लोगों को भी रेफर कर देते हैं तो आपकी एक दिन की कमाई पांच हजार रुपए से ज्यादा हो जाती है। ऐसे में आप अपने फ्रेंड सर्कल के हिसाब से सोच सकते हैं कि आप एक दिन में इससे कितनी कमाई कर सकते हैं। सो इस वीडियो में मैं आपको Upstox रेफरल लिंक बनाने का और उसको शेयर करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। साथ ही मैं आपको दिखाऊंगा कि रेफरल अमाउंट कहां पर आता है और उसको अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कैसे किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले आपको अपना रेफरल लिंक बना लेना है, जिसके लिए आपको एक Upstox अकाउंट ओपन करना होगा। Upstox अकाउंट ओपन करने के लिए आप इस पेज पर आएंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें आप एक मोबाइल नंबर डालकर sign up with mobile number पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ डालकर कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद आपको छह अंकों का एक पिन सेट कर लेना है, तो यहाँ पर आप पिन डालेंगे जो भी आप रखना चाहते हैं। इसके बाद कंटिन्यू, इसके बाद पिन दोबारा डालेंगे ताकि ये कंफर्म हो जाए। इसके बाद कंटिन्यू, इसके बाद आपको अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आप यहाँ डालेंगे और कंटिन्यू करेंगे। आपके पास पैन कार्ड और आधार कार्ड होना चाहिए, कंटिन्यू करेंगे। इसमें आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ कैलेंडर से चूज कर लेनी है। इस तरह से आप यहाँ चूज कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद आपको कुछ पर्सनल डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे कि आप अपना जेंडर चूज करेंगे, मैरिटल स्टेटस चूज करेंगे, अपनी एनुअल इनकम चूज करेंगे, ट्रेडिंग में आपको कितना एक्सपीरियंस है वो आप चूज कर लेंगे, अपना ऑक्यूपेशन चूज करेंगे, आप काम क्या करते हैं। अगर आप पॉलिटिकली एक्सपोज्ड नहीं है तो आप नो चूज करेंगे। अगर आप सिर्फ इंडिया में टैक्स पे करते हैं तो इसको आप यस करेंगे। इसके बाद टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे, I accept और कंटिन्यू करेंगे। इसमें I want a stock पर क्लिक करेंगे। आपके सामने आपका एड्रेस आ जाएगा। अगर ये सही है तो आप यस पर क्लिक करेंगे, लेकिन अगर सही नहीं है तो आप इसको एडिट भी कर सकते हैं। एडिट करने के लिए आप नीचे एडिट पर क्लिक करेंगे। अगर आप इसको एडिट करना चाहते हैं तब आपको एक एड्रेस प्रूफ देना होगा, तो एड्रेस प्रूफ आप यहां से चूज कर लेंगे। इसके लिए आपको पासपोर्ट, वोटर आईडी कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस देना पड़ेगा।
आप यहाँ अपना पूरा एड्रेस डालेंगे, डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। लेकिन अगर आपको ये एड्रेस सही लगता है तो आप यस पर क्लिक करेंगे। इस बॉक्स में आपको डिजिटल सिग्नेचर करने होंगे, जैसे आपके पैन कार्ड पर है वैसे ही आप यहाँ इस तरीके से कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू। इसके बाद आपको अपना एक फोटो क्लिक करना होगा, जिसके लिए आप कंटिन्यू करेंगे। कैमरा स्टार्ट हो जाएगा और आप अपना एक फोटो क्लिक करेंगे। इस तरह से कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। इसमें आप अपना फेस लाएंगे और कैप्चर पर क्लिक करके फोटो क्लिक करेंगे। आपके सामने फोटो आ जाएगा। अगर आप चाहें तो दोबारा से कैप्चर कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। इसमें आपको अपनी बैंक डिटेल्स फिल करनी होगी, तो इसमें आप अकाउंट होल्डर का नेम डालेंगे, आईएफएससी कोड डालेंगे, अपना बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे। इसके बाद अकाउंट नंबर दोबारा डालेंगे कंफर्म करने के लिए। नीचे आप चूज कर लेंगे अकाउंट सेविंग है या करंट है। इसके बाद कंटिन्यू। इसके बाद आपको अकाउंट ओपनिंग फीस पे करनी होगी। ज्यादातर टाइम ये बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन किसी किसी टाइम आपको फीस भी पे करनी पड़ती है। इसके लिए आपको two hundred forty nine rupees पे करना होगा, तो आप साइन अप पर टिक करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है तो इसको आप यस करेंगे। फीस पे करने के लिए प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। फीस आप कार्ड्स, यूपीआई, इंटरनेट बैंकिंग या वॉलेट से पे कर सकते हैं। जैसे कि मैं यूपीआई से पे करना चाहता हूं तो यूपीआई पर क्लिक करूंगा। किस यूपीआई ऐप से आप पे करना चाहते हैं वो आप यहां पर चूज कर लेंगे। जैसे कि मैं फोन पे से पे कर देता हूं। फोन पे चूज करेंगे और पे पर क्लिक करेंगे। आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा फोन पे में, जहां आप सेंड पर क्लिक करेंगे। अपना यूपीआई पिन डालकर पेमेंट कंप्लीट करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। इसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड नॉमिनी पर क्लिक करके नॉमिनी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अभी नॉमिनी ऐड नहीं करना चाहते तो आप सेकंड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको अपनी एप्लीकेशन को ई साइन करना होगा, जिसके लिए आप आधार ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसमें आप ई साइन नाउ पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड टू ई साइन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद साइन नाउ पर क्लिक करेंगे। इसमें आप कंसेंट देंगे, अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। ओटीपी आप यहां डालकर वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली साइन हो जाएगी, जैसे कि आप यहां देख सकते हैं। यहां से डाउनलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके आप अपनी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। इसके बाद Upstox टीम इसको वेरीफाई करेगी और आपके अकाउंट को एक्टिवेट कर दिया जाएगा। इसके बाद आपका यूजर आईडी पासवर्ड आपकी ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाएगा। यूजर आईडी पासवर्ड मिलने के बाद आपको Upstox का नया वाला एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहां से आप इंस्टॉल कर लेंगे। जिस नंबर से आपने Upstox अकाउंट ओपन किया है वो नंबर यहां डालकर गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आप यहां डालकर कंटिन्यू करेंगे। अकाउंट क्रिएट करते समय आपने छह अंकों का जो पिन सेट किया था वो पिन आप यहां डालेंगे। सक्सेसफुली आप अपने Upstox अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। इसमें आप ऊपर प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, इसमें आप रिवॉर्ड्स पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा इनवाइट फ्रेंड्स, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसमें आप कॉपी लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपका रेफरल लिंक कॉपी हो जाएगा।
इसके बाद बस आपको ये लिंक अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी शेयर कर सकते हैं। जब भी कोई पर्सन इस लिंक के थ्रू Upstox अकाउंट ओपन करेगा तो आपको एक हजार दो सौ रुपए मिलेंगे। डिटेल्स देखने के लिए आप रेफर फ्रेंड पर क्लिक करेंगे। जैसे कोई आपके लिंक से Upstox अकाउंट ओपन करेगा तो एट हंड्रेड रुपीज आपको तुरंत मिल जाएंगे और जब वो पहला ट्रेड करेगा यानी कोई स्टॉक बाई करेगा तो फोर हंड्रेड रुपीज आपको तब मिलेंगे। तो अब आपको बस लोगों को इनवाइट करना है, जिसके लिए आप इनवाइट फ्रेंड्स पर क्लिक करके अपना लिंक कॉपी कर लेंगे। इसके बाद आप ये लिंक एसएमएस या व्हाट्सएप के थ्रू अपने फ्रेंड्स को शेयर करेंगे या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर करेंगे और जब भी कोई आपके लिंक के थ्रू Upstox अकाउंट ओपन करेगा तो आपको एक हजार दो सौ रुपए मिलेंगे। तो अगर एक दिन में कम से कम पांच लोग भी आपके लिंक से Upstox अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको पांच हजार रुपए से ज्यादा की कमाई होगी। आपका जो रिवॉर्ड बैलेंस है वो यहाँ पर शो होगा। इसमें आप अपना रिवॉर्ड बैलेंस देख सकते हैं और यहीं से विड्रॉ रिवॉर्ड्स पर क्लिक करके आप सीधे अपने बैंक अकाउंट में इसको विड्रॉ कर सकते हैं। सो इस तरह से आप अपना Upstox रेफरल लिंक बना सकते हैं और इसको अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करके अच्छी कमाई कर सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।